Welcome to Saint Joseph school. और सेंट जोसेफ स्कूल के स्टूडेंट्स ध्यान देंगे, आप लोगों का आज का टॉपिक है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। अपना बुक सभी लोग निकाल लीजिए और आप लोग का टॉपिक है क्या, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में आपके चैप्टर्स है 2010, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010। ओके, तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 हो या 2013 हो या 2016 हो, कोई हो, एनी वन, ओके, या 2019 हो, कोई हो, एनी वन हो, सबका लुकिंग एक ही होता है। सबका लुकिंग क्या होता है, सेम होता है, किसी का भी लुकिंग अलग नहीं है। ठीक है, सबसे ऊपर जो आप देख रहे हो, सबसे ऊपर वाला जो बार है जिस पर कि आपको लिखा हुआ है file, home, insert, page layout, formula, इसे हम लोग कहते हैं मेन्यू बार। इसे क्या कहते हैं, menu bar. It is a menu bar. Okay, और इसके नीचे जो आप देख रहे हो, ये पट्टी जो देखते हैं, ओके, इस पट्टी को कहते हैं हम लोग रिबन बार। इसे क्या कहते हैं, रिबन बार। ओके, और नीचे में आपको एक पतला सा यहाँ पर रहता है जहाँ की आपको कुछ कुछ लिखते रहेगा, जिसे कि हम लोग कहते हैं स्टेटस बार। स्टेटस बार ये है, नीचे में होता है, स्टेटस बार होता है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में। आप लोग अपने बुक में देख सकते हो। और उसके बाद आप देखोगे तो आपको बुक में दिखाई देगा जो एक बार होता है जिसे कि हम लोग कहते हैं फार्मूला बार। यह जो बार है आपका, यह जो बॉक्स है, इस बॉक्स को हम लोग फार्मूला बार या फार्मूला बॉक्स कह सकते हैं। ठीक है, फार्मूला बॉक्स क्लियर है। यह हमारा क्या हो गया, फार्मूला बॉक्स हो गया। और अब हम लोग देखते हैं, आइए ये देखिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल होता क्या है। Microsoft Excel is a spreadsheet. इसे हम लोग कहते हैं क्या, स्प्रेडशीट कहते हैं। Okay, it is a spreadsheet software. कैसा सॉफ्टवेयर है, तो it is a spreadsheet, spreadsheet software या स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है। ओके, जिसमें कि हम लोग डाटा एंट्री का काम करते हैं। कौन-कौन सा काम कर सकते हैं, तो हम लोग इसमें काम कर सकते हैं data entry work, data entry का वर्क कर सकते हैं। दूसरा, ऑल टाइप्स ऑफ कैलकुलेशंस, जितने भी तरह के कैलकुलेशंस होंगे वो सारे कैलकुलेशंस हम लोग यहाँ कर सकते हैं। कहने का अर्थ हुआ एडिशन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, परसेंटेज, एवरेज, ये सारे चीज हम लोग यहाँ आसानी से एक्सेल में निकाल सकते हैं और ये सारे काम हम लोग कर सकते हैं। और यहाँ आप जो देख रहे हो ऊपर में ए बी सी डी ई है ना, ये जो है आपको इस तरह से वर्टिकल लाइन से आपको देखिएगा ये आपको रहता है, ठीक है ना, वर्टिकल लाइन ये है। और उसी तरह से आप इधर हॉरिजॉन्टल की तरफ देखिए तो आपको लिखा हुआ है one two three four five six, okay, ये आपको हॉरिजॉन्टली रहते हैं। ओके, तो एक हो गया आपका वर्टिकल बार रहते हैं, वर्टिकल बार रहते हैं, और दूसरा आप करते हैं हॉरिजॉन्टल बार रहते हैं। तो आप हमारे को ये बताइए कि वर्टिकल बार को क्या कहते हैं और हॉरिजॉन्टल बार को क्या कहते हैं। एक का नाम है रोज और दूसरे का नाम है कॉलम। किसे कॉलम कहते हैं और किसे हम लोग रो कहते हैं, ये आप लोग हमारे को बताएंगे। किसे कॉलम कहते हैं और किसे रो कहते हैं। किसे कॉलम कहते हैं, कौन सा कॉलम है जी? जो हमारा वर्टिकल जो बार है, ये लंबा लंबा जो बार है, लंबे लंबे जो बॉक्स बन रहे हैं, ठीक है ना, यह हमारा क्या है और ये जो आपका बन रहा है ये क्या है, ये आपको बताना है। जल्दी से बताएंगे आप लोग। ओके, सभी लोग बताएंगे किसे क्या कहते हैं। तो जितने भी वर्टिकल बॉक्स होते हैं उसे हम लोग कहते हैं कॉलम्स। ये जो वर्टिकल बॉक्स है इसे हम लोग कॉलम्स कहते हैं और ये जो रहते हैं इसे हम लोग रोज कहते हैं। ये हमारा रोज हो गया, one row, two row, three row, five four row, और ये कॉलम हो गए A B C D E F G, ये कॉलम हो गए। और कॉलम और रो के कटने से जो ये जो बॉक्स बना, ये जो बॉक्स बन रहा है, इस प्रत्येक बॉक्स को हम लोग कहते हैं सेल। क्या कहते हैं इसे? सेल। ओके, यह है हमारा सेल है। और ये जो है A column, B column, C column, D column, ये सबको हम लोग क्या कहेंगे? कॉलम कहेंगे। इन्हें कॉलम्स कहते हैं। और ये जो है आपका eight, nine, ten, twelve, thirteen, fourteen, ये हमारा हो गया rows, R O W S, rows. और सेल्स क्या हो गए? कॉलम्स और रोज के कटने से जो बॉक्स बना इसे हम लोग कहते हैं सेल्स कहते हैं। ओके, तो ये एक्सेल्स में आपको रहते हैं। और जिस सेल में हम लोग काम करेंगे, जिस सेल पर अगर हम लोग माउस क्लिक कर देंगे तो उसके चारों तरफ एक देख रहे हैं ग्रीन कलर का बॉक्स बन गया, और अगर बीच में जाते हैं तो व्हाइट कलर का बॉक्स बन गया, बाहर जाइए तो वो अलग है। तो अभी हमारा क्या है कि आप समझ लो कि अगर इस कलर, इस बॉक्स में हम क्लिक किए तो ग्रीन कलर बना हुआ है, तो इस बॉक्स को कहते हैं, इस सेल को कहते हैं एक्टिव सेल।
इस सेल को क्या कहते हैं? एक्टिव सेल। और रेस्ट सेल जो है वह एक्टिव नहीं है, यह सेल एक्टिव है। कहने का अर्थ हुआ कि इस सेल में आप लोग टाइपिंग कर सकते हो, इसी सेल में आप टाइपिंग कर सकते हो। जो सेल एक्टिव होता है उसी में हम लोग टाइपिंग करते हैं। क्लियर? तो ये काम आसान है, कोई कड़ा काम नहीं है। और हम लोग इसमें जो टाइपिंग करते हैं तो क्या-क्या चीज़ टाइपिंग कर सकते हैं। हम लोग यहाँ टाइप कर सकते हैं टेक्स्ट, एक तो टाइप कर सकते हैं टेक्स्ट, दूसरा नंबर, दोनों चीज़ टाइप कर सकते हैं। ठीक है, टेक्स्ट जो टाइप करेंगे वो आप देखोगे कि जैसे ही टाइप करोगे तो वो आपका इधर से इधर जाएगा। ठीक है, और जब नंबर टाइप करोगे वो इस साइड से इस साइड जाता है। ओके, ये दोनों में डिफरेंसेज होते हैं। अब ये मैंने टाइप किया है कुछ students, Hindi, English, math, total, average. Okay, और नाम लिखा कुंदन, सोनू, मोहित, अग्रवाल, गीता, और इनके मार्क्स मैंने डाल दिए। ठीक है, और इनका टोटल निकालेंगे और एवरेज निकालेंगे। तो किस तरह से हम लोग ये काम करते हैं, आइए मैं कर कर दिखाता हूँ और आप लोग इसे सीखेंगे कि कितना आसान है यह काम। तो चलिए देखते हैं सभी लोग। मैं इसे पहले क्या करता हूँ, डिलीट करता हूँ। तो डिलीट करने के लिए कैसे डिलीट करेंगे ये देखते हैं कि किस तरह से हम इसे डिलीट करते हैं। सिंपल है, स्टूडेंट पर गए और माउस का कर्सर क्लिक किए तो व्हाइट प्लस से यह सेलेक्ट हो गया। ओके, और इस व्हाइट प्लस को हम लोग सेलेक्ट किए हुए माउस का लेफ्ट क्लिक दाबे हुए इस पर ड्रैग कर दिए तो पूरा का पूरा बॉक्स सेलेक्ट हो गया और डिलीट बटन दाब दिए, डिलीट हो गया। ओके, अब मैं टाइप करता हूं, यहां मैं टाइप करूंगा स्टूडेंट। ओके, मैं टाइप करता हूं student, S T U D E N T, student. उसकी बगल में मैं टाइप करता हूं हिंदी का मार्क्स, उसकी बगल में इंग्लिश। ओके, यह जो सेल है यह हमारा जो टाइप हो रहा है इंग्लिश जो टाइप हुआ, अभी यह सेल एक्टिव सेल है। और किस सेल में टाइप हुआ, तो ये हो गया एफ कॉलम का थर्ड रो। एफ कॉलम का थर्ड रो का कटान से बना है, इसलिए इस सेल का नाम है एफ थ्री। तो ये किस सेल में टाइप हुआ, एफ थ्री में। ओके, तो हर सेल का नाम जो है वो यहां लिख देगा, जिसे कि हम लोग नेम बॉक्स भी कहते हैं। ये आपका फार्मूला बॉक्स है तो ये आपका नेम बॉक्स है, क्योंकि यहां उसका नाम आपका लिख देता है कि कौन सा वो सेल है। अब मैं टैब प्रेस करूंगा कीबोर्ड से, कौन सा की, टैब का की। कीबोर्ड पर देखिएगा टैब का की है। इस टैब के कीज को आप प्रेस करेंगे तो जैसे ही मैं टैब की प्रेस करूंगा कि अ-, अगला सेल में चला जाऊंगा। और यहां मैं टाइप करता हूं math, okay, M A T H math, और फिर मुझे अगला सेल में जंप करना है तो कौन सा की प्रेस करेंगे, टैब की। किसका, कीबोर्ड का। वेरी गुड, टैब की प्रेस किए और यहां लिखते हैं टोटल।
ओके, और नीचे आने के लिए कीबोर्ड का इंटर प्रेस करते हैं। ओके, या हम लोग नीचे जा सकते हैं किससे, यहाँ चार एरो का की है, ठीक है ना, इसे नेविगेशन की भी कहते हैं। एक डाउन है, एक अप है, एक राइट है, एक लेफ्ट है। तो इन की की मदद से आप दाएँ बाएँ ऊपर नीचे जा सकते हैं। अगर डाउन की प्रेस करोगे तो आपका ये देखिए नीचे की तरफ जा रहा है, जा रहा है ना। और अप की प्रेस कर रहा हूं मैं तो देखिए ये ऊपर की तरफ जा रहा है, क्लियर। और ये मैं राइट क्लिक प्रेस कर रहा हूं तो राइट साइड जा रहा है, और लेफ्ट की प्रेस कर रहा हूं तो लेफ्ट साइड जा रहा है। तो इस तरह से आप के की मदद से सिर्फ क्या कर सकते हैं, अपने कर्सर को मूव करा सकते हैं और सेल को सेलेक्ट कर सकते हैं। जिस सेल पर गए वो सेल आपका एक्टिव हो गया और उसमें आपका टाइपिंग कर सकते हैं। अब मैं यहाँ टाइपिंग करता हूँ, तो टाइपिंग करता हूँ, एक स्टूडेंट है बैठा हुआ, Aryan, second Mohit, third Kundan, fourth Geeta, fifth Sunita, sixth Mukul. Okay, इस तरह से आप टाइपिंग कर सकते हो। अब मैं ऊपर जाना है हमें, तो माउस से भी जा सकते हैं। माउस से गए और सीधा यहाँ पर जा करके लेफ्ट क्लिक दाबे कर्सर, ये सेलेक्ट हो गया। अब हिंदी का मार्क्स यहाँ लिख देते हैं 35, मोहित को नंबर जितना आया 85, 65, 48, 48, 58, 6, जिसे जितना आया वो लिखते हैं। और अप एरो राइट एरो की मदद से हम लोग जा सकते हैं बिना माउस का यूज किए हुए भी। अब इसे जितने जितने जिसको मार्क्स है सब लिखते जाइए। देखिए मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, और मैं मैथ का भी लिखता हूँ। ये नंबर मैं अपने मन से डाल रहा हूँ सभी का, ठीक है। अब रहा कैलकुलेशन करना, टोटल करना। तो जब टोटल करेंगे तो ये जो देखिए सेल जो आप देख रहे हैं, यह सेल का नम, नाम क्या होगा? इस सेल का नाम है जी फोर। क्यों? क्योंकि यह जी कॉलम है और फोर्थ रो का है, ठीक है। जी रो और फोर्थ कॉलम के कटने से बना यह सेल है, इसलिए इसका नाम यहां पर लिखा हुआ है जी फोर। क्लियर? इस तरह से हर सेल का नाम है। अगर मैं बगल वाले सेल में जाऊं तो देखिए इसका नाम लिख दिया एफ फोर, यहां आए तो ई फोर। तो हमें जोड़ना है किसको? ई फोर, एफ फोर और जी फोर को ऐड करना है। आप इस तरह से समझो कि इसका जो फॉर्मूला जो होगा वो कैसा होगा। यहां पर हम इसे ऐड करके कैसे इक्वल टू से, जब भी फार्मूला हमें राइट करना होता है तो हमें सिंबल देना होता है सबसे पहला क्या, इक्वल टू का, ठीक है। फार्मूला राइटिंग के लिए कौन सा सिंबल देना होता है, इक्वल टू।
ओके, फार्मूला राइटिंग के लिए हम लोग सिंबल देते हैं इक्वल टू, इक्वल टू दिए और उसके बाद हमारा ये सेल हो गया ई फोर, लिखेंगे E four plus F four plus G four, E four two plus F four plus G four हमें यह लिखना होगा। कैलकुलेटर से कैलकुलेट करते हैं तो कैसे करते हैं, 35 plus 65 plus 85 equal to press किए, कैलकुलेट हो गया। अब देखिए ये जो आप देख रहे हो, ये जो फॉर्मूला है, ये देखो कितना आसान है कैलकुलेट करना। मैं कुछ क्या करता हूं, इसमें दो तीन सब्जेक्ट और ऐड कर देता हूं, सिर्फ हिंदी इंग्लिश मैथ नहीं रहने देता हूं, और ऐड कर देता हूं एक साइंस, ओके, एसएसटी, उसके बाद मैं दे देता हूं ड्राइंग, उसके बाद मैं देता हूं संस्कृत, ओके। अब ये देखिए, ये जो आपका ड्राइंग लिखे हैं तो ये छोटा हो जा रहा है, तो इसे बड़ा भी कर सकते हैं। कैसे, यहाँ कर्सर को लाइए ऊपर में, यहाँ पर जैसे ही ऊपर में कर्सर लाइएगा जे और के के बीच में, तो ब्लैक कलर का डबल साइडेड का एरो बन जाएगा, जो आप देख रहे हो यहाँ पर बना हुआ है ना, ब्लैक कलर का डबल साइडेड का एरो। ध्यान दो, ये है ब्लैक कलर का डबल साइडेड का एरो बना हुआ। मैं जे और के के बीच में जब लाया माउस को तो वो बन गया। अब इसे हम लोग माउस का लेफ्ट क्लिक दाबे हुए ड्रैग करेंगे तो इससे क्या होगा, ये छोटा बड़ा हो जाएगा। देखिए लेफ्ट क्लिक दाबे और ये देखिए बड़ा हो गया। इसी तरह से हम लोग संस्कृत को भी बड़ा कर सकते हैं। ओके, देखिए बड़ा हो गया। तो मैं हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस और एसएसटी बस यही पांच सब्जेक्ट देता हूं। इसके बाद टोटल लिख देता हूं। देखिए इस पर कर्सर क्लिक किए और कर दिया टोटल, डिलीट हो गया और लिखा गया टोटल। संस्कृत पर माउस ले गए, कर्सर सेलेक्ट किए, माउस को ले गए और सेलेक्ट किए और कीबोर्ड का डिलीट बटन प्रेस किए, डिलीट हो गया। साइंस में उसे नंबर दे देता हूं। यहां मैंने साइंस गलत लिखा है, ठीक है, साइंस गलत लिखा है और कर्सर हमारा नहीं आ रहा है इसमें, तो कर्सर को लाने के लिए, ठीक है ना, कर्सर को लाने के लिए कर्सर, कर्सर हाईलाइट करने के लिए हमारे पास एक कीबोर्ड शॉर्टकट होता है और वह सीट शॉर्टकट होता है कीबोर्ड का functional button F2। Functional button F2 जैसे ही प्रेस कीजिएगा तो आपका इसमें कर्सर ब्लिंक करने लगेगा। चलिए करके दिखाता हूं। अभी हमारा यह सिलेक्ट है, कीबोर्ड का F2 प्रेस किए, देखिए कर्सर ब्लिंक करने लगा। अब हम इसमें आराम से इसमें कुछ भी कर सकते हैं। S C I N C E science press किए, ओके, थोड़ा सा इसे बड़ा कर देता हूं, हो गया। सो सिंपल, आसानी से आप कर सकते हो। साइंस में नंबर दे देता हूं, ये मैंने साइंस का भी नंबर दे दिया, एसएसटी का भी नंबर दे देता हूं, मैंने नंबर डाल दिया। अब इनको टोटल करता हूँ। टोटल करने के लिए क्या करूंगा, कीबोर्ड से इक्वल बटन प्रेस करूंगा। खोजिए इक्वल, तो देखिए ऊपर में आपको इक्वल टू का बटन दिखाई देगा, प्लस और इक्वल टू। बस आप टाइप करोगे इक्वल टू पर तो इक्वल टू आ गया, ठीक है। और अब यहाँ क्या होगा, फॉर्मूला लिखाएगा। इक्वल टू क्लिक किए, अब फॉर्मूला लिखाएगा। तो फॉर्मूला लिखने के लिए बहुत आसान तरीका है, एकदम आसान तरीका है, सो सिंपल। आप यहाँ आ जाओ, कहाँ, यहाँ पर सम, यहाँ देखो लिखा गया सम। अब इस सम पर क्लिक करो, नहीं दिखाई दे तो यहाँ पर ड्रॉप डाउन पर क्लिक करो और यह देखो सम है, क्लियर। यहाँ पर आपको सम है, इस सम पर आओ और क्लिक कर दो। सम पर क्लिक किए और इस फार्मूला बार को इधर हम घसका देते हैं। ओके, इस सम में आए और फार्मूला बार को हम घसकाए और देखिए ये हमारा सम है और इसे हम लोग ई फोर से आई फोर ये ऑटोमेटिक ले लिया है, ई फोर से आई फोर ऐड करना है। अगर मान लीजिए गलत लेता है तो कुछ नहीं करना है। अब आप आंख बंद करके आप चले आओ कहाँ, 35 पर माउस क्लिक करो और लेफ्ट क्लिक दाबे रहना, छोड़ना मत। देखो चारों तरफ चलने लगा है ना, लेफ्ट क्लिक दाबे हुए देखिए ये आपका डॉट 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 लाइन चल रहा है। इसका मतलब है कि ये यहां से यहां सेलेक्ट हो गया और ये लिख रहा है ई फोर से आई फोर। क्लियर है, ये लिख रहा है ई फोर से I four equal to sum E four colon I four. ये फॉर्मूला क्या लिखा गया, equal to S U M sum E four colon I four. ठीक है, ये यहां से लेकर E four F four G four H four और आई फोर को ऐड कर देगा, है ना। यानी इसी को आप लिख सकते थे कैसे, E four plus F four plus G four plus H four plus I four. इतना ना लिख करके हमने सिंपल तुरंत लिख कर लिया, बहुत आसान था, सिंपल वे में कर लिए। अब हम ओके बटन पर क्लिक करेंगे, आपका ये कैलकुलेशन हो गया, एडिशन हो गया। कितना आसान है। अब इसका जो फॉन्ट का साइज है इसे हम चाहते हैं बड़ा करना, इसमें जितना जो हम सेलेक्ट किए इस सब में इसका जो फॉन्ट का साइज है बड़ा हो जाए, तो ये सेलेक्ट कर लिया मैंने और होम टैब पर जाते हैं और यहाँ से फॉन्ट का साइज हम ले लेते हैं 22। तो देखिए 361 हो गया, क्लियर। अब किसी में भी टाइप करूंगा तो उसका फॉन्ट का साइज 60 नहीं, उतना ही लेगा, 22 लेगा। जैसे, जैसे इस पर क्लिक किया तो देखिए यहां लिख दिया 22। ओके, अब मैं चाहता हूं कि यह सेम फार्मूला सभी में आ जाए, यह सेम फार्मूला सभी में आ जाए, तो इसके लिए क्या करेंगे, 361 पर क्लिक करेंगे। ठीक है, यहां माउस को कर्सर को क्लिक करेंगे और ये भी कैसा माउस से क्लिक किया, व्हाइट प्लस से। अब यहां पर आप देखो, आप ध्यान से देखो, अभी हमारा जो माउस है यह व्हाइट प्लस है, इसे कहते हैं व्हाइट प्लस।
ओके, यहां पर देखो डॉट है, है ना डॉट, इस डॉट के पास माउस लाएंगे तो जैसे ही माउस यहां पर लाएंगे तो यह ब्लैक प्लस हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? ब्लैक प्लस। व्हाइट प्लस से ब्लैक प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। और इस ब्लैक प्लस जैसे ही होगा तो हम क्या करेंगे कि माउस का लेफ्ट क्लिक दाबे हुए नीचे की तरफ ड्रैग कर देंगे, ठीक है। जैसे ही ब्लैक प्लस होगा कि माउस का लेफ्ट क्लिक दाबेंगे तुरंत उसको पकड़ लेंगे और नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे तो सभी में सेम फार्मूला लिखा जाएगा। यानी इसके लिए E five plus F five plus G five plus H five plus I five हो जाएगा और इस वाले के लिए E six plus F six plus G six plus H six plus I six हो जाएगा। इस तरह से वो फार्मूला ऑटोमेटिक लिखा जाएगा। अब देखिए ये काम हम कितना आसानी से करते हैं। देखिए व्हाइट प्लस से सेलेक्ट है, अब कॉर्नर पर माउस को लाएं, ध्यान दीजिए ब्लैक प्लस बन गया ना। व्हाइट प्लस से ब्लैक प्लस कन्वर्ट करना कितना आसान है। देखिए फिर से देखिए, इसे मैं व्हाइट प्लस से सेलेक्ट किया, माउस लाया, व्हाइट प्लस से सेलेक्ट हो गया, चारों तरफ ग्रीन लाइन है। अब कॉर्नर पर आते हैं, ये ब्लैक प्लस हो गया। अब माउस का लेफ्ट क्लिक दाबे हुए देखिए नीचे की तरफ बढ़ रहे हैं, देख रहे हैं नीचे की तरफ बढ़ रहे हैं, गिर रहे हैं, गिर रहे हैं, चले आए। ये सेम फॉर्मूला सभी में आ गया और टोटल का टोटल टोटल हो गया। यानी कितनी आसानी से मैं टोटल कर लिया। अब कोई बंदा को यह फॉर्मूला, यह तरीका नहीं मालूम हो तो वो क्या करेगा, कैसे टोटल करेगा, जो देखिए दूसरा टोटल करने का तरीका, इक्वल टू क्लिक किया, उसके बाद क्या करता है, 35 पर क्लिक करता है, 35 हो गया, प्लस 65 पर क्लिक किया, E four plus F four लिखा गया, फिर प्लस देखिए जी फोर लिखा गया, प्लस एच फोर लिखा गया, फिर प्लस के बाद फिर ये हो गया। तो देखिए मैंने सारे का ऐड कर दिया, E four plus F four plus H four plus I four, एक जी फोर बच गया है, ठीक है, तो इसे भी कर देता हूं plus G four. Okay, enter button press करेंगे, देखिए 361 ही आया, आया ना। तो यहां तो देख लिया कि किस तरह से हम लोग सिंपल वे में टोटल कर सकते हैं। एक बार मैं फिर से बताता हूं कि कैसे टोटल करते हैं सिंपल वे में। यहां पर क्या करेंगे, किसी भी सेल में आए, यहां पर व्हाइट प्लस से सेलेक्ट किए और कीबोर्ड से इक्वल टू दिए। उसके बाद क्या किए, 85 पर गए और प्लस, फिर 85 प्लस, फिर 45 प्लस, फिर 65 प्लस, 91 प्लस हो गया। तो सभी का प्लस हो गया। तो अब इसके बाद तो नहीं करना है, तो ये लास्ट वाला प्लस को डिलीट कर दिया और इंटर बटन प्रेस किया तो देखिए ये कैलकुलेट कर दिया, दोनों इक्वल है, है ना। तो इस तरह से भी आप सम कर सकते हो। तो थोड़ा दिक्कत हुआ ना। और अब क्या करते हैं, इसे व्हाइट प्लस से सेलेक्ट किए, कॉर्नर पर आते हैं, ब्लैक प्लस हुआ, अब इस ब्लैक प्लस को ड्रैग कर देंगे, देखो सेम फार्मूला लिखा गया। अब इसे रहा थोड़ा डिजाइनिंग करना, तो डिजाइनिंग करना आसान है। सभी के चारों तरफ बॉक्स देने के लिए इसे सेलेक्ट करते हैं पूरे को व्हाइट प्लस से। देखो मैंने सेलेक्ट कर लिया व्हाइट प्लस से। अब क्या करूंगा, मैं यहां आऊंगा, ये देख रहे हो ना फॉन्ट में जो रेक्टेंगल बना हुआ है डॉट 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 से, उस पर जाते हैं और वहाँ आ करके ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक किए और यहाँ देखिए बहुत सारे जो है, इसमें से मैं ऑल बॉर्डर्स को सिलेक्ट करूंगा। किसे? ऑल बॉर्डर्स। ऑल बॉर्डर्स को सिलेक्ट किए तो देखिए अंदर की तरफ और बाहर की तरफ चारों तरफ बॉर्डर बन गया। अब इसे कलरिंग करना देखते हैं कि कैसे कलरिंग करेंगे, तो बड़ा आसान है। ऊपर जो स्टूडेंट लिखा हुआ है इन सबको मैंने सेलेक्ट किया, student Hindi English math science को सेलेक्ट किया रो को में, और यहाँ से देखिए फिल कलर है तो इस फिल कलर को आप ले लीजिए, कोई भी ये ले लिए। और इसका फॉन्ट कलर मैं चेंज करना चाहूँ तो फॉन्ट कलर मैं दूसरा ले सकता हूँ, कोई भी जो अच्छा लगे आप ले लो। हो गया। अब इंग्लिश का साइज थोड़ा बड़ा करना है तो यहाँ पर ऊपर आए, डबल साइडेड एरो बन गया, एफ और जी के बीच में जैसे ही डबल साइडेड एरो बन गया, लेफ्ट क्लिक दाबे हुए ड्रैग किए, हो गया। अब देखिए ये नेम जो है सभी को मैं सेलेक्ट किया और उसके बाद क्या करता हूँ, इसका भी फिल कलर दूसरा डाल देता हूँ, ओके। और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, नेम का भी कलर चेंज कर सकता हूँ, तो ये चेंज कर दिया। तो इस तरह से हम डिजाइनिंग कर सकते हैं। टोटल वाले में आए और यहाँ पर आके टोटल वाले को मैं क्या करता हूँ, दूसरा कलर दे देता हूँ, ये डाल दिया। इसे डिलीट करना है तो सिलेक्ट करो, पूरे को सिलेक्ट किए और डिलीट दाब दिए, डिलीट हो गया, ठीक है। और पूरा कॉलम को डिलीट करना है तो के कॉलम पर जाओ, ठीक है, ऊपर गए के कॉलम पर, तो देखो drop down arrow, drop arrow आ गया एक, ठीक है ना, नीचे की तरफ डाउन साइड एरो आया, ब्लैक कलर का है, ठीक है ना। और यहाँ पर राइट क्लिक करो और उसके बाद डिलीट बटन दाब दो, ठीक है, वहीं पर राइट क्लिक और डिलीट बटन प्रेस करो, वो आपका डिलीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप एक्सेल में सिंपल एडिशन देख लिए कि किस प्रकार से आप एडिशन कर सकते हो। और ये काम आप लोग लैब रूम में जा करके प्रैक्टिस करके चेक कर लेना, पहले नोट कर लेना कि किस तरह से होता है। सम करना मैंने बताया कि कैसे सम होता है, दो तरीके से मैंने बताया, दोनों तरीके से आप सम करना देख लेना, सब कुछ नोट कर लो रोक करके वीडियो क्लासेज को, और उसके बाद लैब रूम में चले जाएंगे और वहां जाकर प्रैक्टिस कर लेंगे। फिर उसके बाद अगले क्लास में कुछ और नया सीखेंगे। Okay, thank you.